हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि 1500 की स्ट्रोक एनटीपीसी की टाइपिंग के अंदर ज़रूरी थे या नहीं थे, ऑफिशियल नोटिस के साथ आपको दिखाने वाला हूं, क्योंकि मैंने अपनी एक पिछली वीडियो बनाई थी, उसके अंदर मैंने 1500 कीवर्ड के बारे में बताया था। तो बहुत से कैंडिडेट थे वो वो बोल रहे थे कि कहाँ नोटिस में ऐसा लिखा हुआ है, तो मैं आपको नोटिस भी दिखाने वाला हूं कि कहाँ ऐसा लिखा हुआ है और प्रूफ के साथ आपको दिखाने वाला हूं कि 1500 कीवर्ड अगर आपके टाइप नहीं हुए तो आप टाइपिंग टेस्ट में डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। ये मैं आज आपको प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। जैसा कि आप सब लोग देख ही सकते हैं, ये 23 मार्च 2022 का जीडीसीए का जीडीसीई का पटना का रेलवे बोर्ड का जो है नोटिस है और इसके अंदर साफ-साफ लिखा हुआ है, आप देख भी सकते हैं, मॉर्निंग शिफ्ट सीनियर क्लर्क और जूनियर क्लर्क के अंदर। आप सभी को पता है एक डिपार्टमेंट अगर किसी चीज़ के की रिक्रूटमेंट करता है तो उसका प्रोसेस सेम रहता है। टाइपिंग टेस्ट का प्रोसेस जो है आरआरबी का, वो सभी पोस्टों के लिए जिन पर वो टाइपिंग लेता है उसके लिए सेम रहता है। तो ये ऑफिशियल नोटिस है, इसके अंदर आप देख सकते हैं। मैं उन कैंडिडेट को इस दिखाना चाहता हूं जो सिर्फ अपने को ही सर्वोपरि समझते हैं, उन्हें दूसरे आदमी, दूसरा कैंडिडेट या दूसरा कोई जो कुछ बताता है वो उनके लिए नहीं, क्योंकि उन्होंने वो चीज़ नहीं देखी है, तो यानी कि वो चीज़ नहीं है। उन्होंने नहीं देखा कि स्ट्रोक कहाँ लिखा हुआ है, तो इसका मतलब की स्ट्रोक नहीं होते। इसके अंदर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि the duration of the test 10 minutes, candidate are required to type minimum 300 words, यानी कि ब्रैकेट में लिखा है 1500 की स्ट्रोक। ये वो कैंडिडेट देख लीजिएगा, 1500 की स्ट्रोक लिखे हुए हैं और 300 वर्ड भी लिखा हुआ है। जो ये कह रहे थे कि 1500 की स्ट्रोक क्या की क्या ज़रूरत है, उसके पाँच, पाँच परसेंट के बाद छूट मिलेगी तो वो 1425 हो जाएंगे, इतने कैंडी इतने की स्ट्रोक दबाने के बाद भी आप हम क्वालिफाई हो जाएंगे। ये उन कैंडिडेट के लिए मैं नोटिस जो है दिखाने वाला हूँ। हिंदी के बारे में मैं टाइपिंग के बारे में नहीं बात करूँगा, सिर्फ इंग्लिश के बारे में बात करूँगा। तो आप यहाँ पर इस लाइन में पहली दो लाइनों में देख सकते हैं वो कैंडिडेट आँख खोलकर।
कि की स्ट्रोक भी लिखा है और 300 वर्ड भी लिखा है और typing मिनिमम लिखा है। इससे कम अगर आप करते हैं तो जाहिर सी बात है क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे। अगर मैं बात करता हूँ फॉर्मूले की, तो जैसा कि मैंने बताया कि कोई भी एक डिपार्टमेंट, जैसे एसएससी का एक डिपार्टमेंट है, वो जब टाइपिंग टेस्ट कराता है तो अपने सभी डिपार्टमेंट के अंदर, जैसे कि आप एसएससी एमटीएस ले लें, सीजीएल ले लें या फिर सीएचएसएल ले लें, typing का प्रोसेस सबका सेम रहता है। उसी प्रकार से जब आरआरबी यानी कि रेलवे जो है typing कराता है अपने डिपार्टमेंट के अंदर या ओपन वैकेंसी के अंदर, तो typing का प्रोसेस सेम रहता है। फार्मूला भी आप देख सकते हैं, हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक भी आप देख सकते हैं। जो मिस्टेक है वो पाँच परसेंट जो है आपकी जो है इग्नोरेबल है, उसके बाद आपकी जो है कटौती की जाएगी और हाफ मिस्टेक्स को बाय टू करके फुल मिस्टेक बना दिया जाएगा। और फॉर्मूला भी आप देख सकते हैं, number of total words minus number of mistakes को टेन टाइम्स करने के बाद जितने ड्यूरेशन का अपना typing test है उससे डिवाइड कर दिए जाएंगे। तो ये उन कैंडिडेट के लिए है जो कैंडिडेट समझ रहे हैं कि मैंने साढ़े चौदह सौ की स्ट्रोक किए हैं और मेरी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है तो मैं इस टेस्ट को पास कर जाऊंगा। वो कैंडिडेट बहुत ही ज़्यादा, वो बोलते हैं ना कि बहुत ही ज़्यादा अंधकार में हैं, जिनको ये तक नहीं पता कि typing test देने जा रहे हैं और 300 वर्ड लिखने हैं तो 300 वर्ड के कितने की स्ट्रोक होते हैं। उनको कोई ये बताए कि जब typing test उनका ओवर हुआ होगा, typing test उनका जब ओवर ओवर हुआ होगा तो की स्ट्रोक ही दिखाए गए होंगे लास्ट में। वो की स्ट्रोक ऐसे नहीं दिखाए गए, वो की स्ट्रोक इसलिए ही दिखाए गए हैं कि अगर आपके 1500 से ऊपर हैं तो आप मान सकते हैं कि आप पास हो सकते हैं, लेकिन अगर आपके 1500 से नीचे हैं तो आप कतई भी ना सोचें कि आप इस टेस्ट को क्वालिफाई कर जाएंगे। आशा करता हूं कि कैंडिडेट समझ गए होंगे आप कि मैं 1500 कीवर्ड क्यों बोल रहा था, 1500 कीवर्ड 300 वर्ड क्यों बोल रहा था। अब मैंने आपको नोटिस भी दिखा दिया है। आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को समझ चुके होंगे, लेकिन ये वीडियो स्पेशली उन कैंडिडेट के लिए था जो कैंडिडेट typing में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए और वो फ्रस्ट्रेशन जो है वीडियो पर निकालते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि सब्सक्राइबर कम होंगे तो इस बंदे को क्या पता होगा। लेकिन सब्सक्राइबर कम होने से या किसी बात का ना पता होने से कोई वीडियो नहीं बनाता। यूट्यूब पर जो भी कोई वीडियो बना रहा है उसके पास आपसे ज़्यादा नॉलेज है, ये आप मानकर चलिए, क्योंकि उसे आपसे ज़्यादा नॉलेज है उस डिपार्टमेंट के बारे में।
तो आप ये देख सकते हैं प्रूफ, 1500 की स्ट्रोक और 300 वर्ड। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।